हेलो फ्रेंड, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही सुंदर बुनती डिज़ाइन है, जो चार सिलाइयों का डिज़ाइन है। सीधी साइड डिज़ाइन आपने शुरू करना है और नीचे बॉर्डर बना के आपने चार जो सिलाइयाँ हैं वो सीधी उल्टी बुननी है और सीधी चार सिलाइयाँ बुनने के बाद आपने ये डिज़ाइन शुरू करना है। आप इसे अपने कोटी स्वेटर पे बना सकते हैं, जेंट्स कोटी स्वेटर पे बना सकते हैं, बच्चों के लिए कोटी स्वेटर बना सकते हैं। तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो आइए हम बताते हैं आपको कि ये डिज़ाइन कैसे बनता है। तो ये देखिए फ्रेंड, चार सिलाइयाँ मैंने सीधी और रॉन्ग बुनकर कंप्लीट की है। तो इस पर हम अपना डिज़ाइन शुरू करेंगे। फर्स्ट वाले फंदे को हमने ऐसे सीधा बुना। ये जो दो फंदे हैं, इन दो फंदों के बीच में ऐसे आपने जो चौथे वाले फंदे में ऐसे सिलाई डालना है। ऐसे आपने सिलाई डालकर ये वाला फंदा बनाना है। आपने थोड़ा लूज रखना है इस फंदे को और ये वाले फंदे ऐसे सीधे बुनने हैं। ये हमने चार फंदे ऐसे सीधे बुनने हैं। ये चार फंदे हो गए। अब फिर हमने यहीं से ही फिर ऐसे सिलाई डालकर एक लूप और बनाना है। ये देखिए, फिर हमने ये दो फंदे छोड़कर इनके जो चौथे वाले फंदे में ऐसे फिर से लूप बनाएंगे। ये देखिए, और ये चार फंदे सीधे बुनेंगे। अब फिर वहीं से हम ऐसे सिलाई डालेंगे और ये वाला फंदा बनाएंगे ऐसे। इसे थोड़ा हम लूज कर लेते हैं। फिर जहाँ से सिलाई डालेंगे इन दो के बीच में से, जहाँ चौथे वाले फंदे पे फिर से हम एक जो लूप है वो बनाएंगे ऐसे। जी दो फंदे सीधे बुने, तीन और चार, और फिर जहाँ से ही हम ऐसे सिलाई डालेंगे और जहाँ से ऐसे फंदा बनाएंगे। फिर हम इन दो के बीच में से फिर ऐसे ये देखिए, ये आपने सीधी रो सारी सिलाई आपने ऐसे ही कंप्लीट करनी है। चार फंदे सीधे बुनने हैं और दो के बीच वाले जो चौथे फंदे पे ऐसे सिलाई डालेंगे नीचे से और जी वाला फंदा ऐसे बना लेंगे। ये दो फंदे हैं, इनको हम सीधा बुन देंगे। अब रॉन्ग साइड से तो रॉन्ग साइड से आपने ये फंदे ऐसे उल्टे बुनकर कंप्लीट करने हैं और ये वाले फंदे जो हमने नीचे से बनाए हैं उनको हम ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे और ये चार फंदे उल्टे बुनेंगे। ये वाला फंदा हम फिर ऐसे बिना बुने उतारेंगे और ये वाला फंदा भी हम ऐसे बिना बुने उतारेंगे और ये फंदे उल्टे बुनेंगे। ये देखिए, ये वाला फंदा हमने नीचे से बुना था, इसको हम ऐसे बिना बुने उतारेंगे और ये वाला फंदा भी हमने नीचे से बुना, इसको भी हम बिना बुने उतारेंगे। ये दो फंदे और चार फंदे उल्टे बुनेंगे। जिस रॉन्ग साइड से सारी सिलाई हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। अब तीसरी रो है हमारी डिज़ाइन की। जे वाला फंदा हम ऐसे उतार लेंगे बुनकर और जे जो फंदा है इसके जो जे वाला फंदा है जो फर्स्ट वाला, इसको हम ऐसे बुनेंगे और जे वाला फंदा जो है इसे ऐसे उतार देंगे। अब एक दो बीच वाले दो फंदे सीधे बुने और ये जो फंदा है इसको हमने ऐसे इस फंदे से ऐसे उतार देना है और इसको सीधा बुन लेना है। फिर से देखिए, इस फंदे को हम ऐसे सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद हमने जे वाला फंदा, जो जे वाला फंदा नहीं बुनना, ये नीचे वाला फंदा बुनना है हमने और ऐसे इस फंदे को उतार देना है और ये दो फंदे सीधे और ये वाला फंदा इसको हम इस फंदे से ऐसे उतारेंगे और इस फंदे को सीधा बुन देंगे। ये देखिए हमारा डिज़ाइन कितना सुंदर बनता है। ये वाला फंदा हम ऐसे पलट कर सीधा करेंगे और नीचे वाले फंदे को हम बुनेंगे। ये देखिए।
और इस फंदे को ऐसे नाल उतारेंगे। ये दो फंदे सीधे और ये वाला फंदा ऐसे उतार कर फिर चौथे वाले फंदे को हम बुनेंगे। इस फंदे को ऐसे सीधा करेंगे। इसे हमने बुनना नहीं है, ये जो नीचे वाला फंदा है इसको ऐसे बुनना है बीच में से और इसको उतार देना है। और ये वाला फंदा ऐसे ऊपर से पलटेंगे और इस फंदे को बुन लेंगे और ये दो फंदे सीधे बुन देंगे। अब रॉन्ग साइड से, तो रॉन्ग साइड से इसकी जो फोर्थ सिलाई है हम ऐसे उल्टी बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। तो ये सारी सिलाई हम ऐसे रॉन्ग साइड से उल्टी बुनकर कंप्लीट करेंगे। फिर से डिज़ाइन शुरू करना है। ये तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे और ये जो दो फंदे हैं जे वाले और इन दोनों के बीच में से जहाँ से हमने चौथे फंदे से सिलाई डालकर फिर से डिज़ाइन शुरू करना है और बीच में ये चार फंदे सीधे और फिर से जहाँ से सिलाई डालेंगे और जे वाला फंदा बनाएंगे। जहाँ सिलाई डालेंगे और जे वाले दो फंदे, चार फंदे जो है वो सीधे बुनेंगे। ये चार फंदे सीधे बुनने के बाद हम फिर जहाँ से सिलाई डालेंगे और एक लूप और बनाएंगे। तो आप इन ये चार फंदे बचे हैं हमारे पास और इनके बीच में से, इन दो के बीच में से हम इस तरफ एक ही ऐसे लूप बना लेंगे। आगे आपने यही डिज़ाइन जो है वो रिपीट करते जाना है और बहुत सुंदर डिज़ाइन बनता है। हम आपको बनाकर बताते हैं। ये देखिए ऐसे डिज़ाइन बनकर तैयार होता है।